आपके पास भी आशा पटाटो PC है और उसमें आप वेलरेंट को ख्यालना चाहते हैं और आपके पास ग्राफिक कार्ट बिल्कूल भी नहीं है तो भाईया आप एकदम पर्फेक्ट वीडियो पे आए हो इस वीडियो को सुरू से लेके अंतक देखना तो हे नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे एक और ने इंट्रेस्टिंग वीडियो पे तो वेल गैस जो आज का वीडियो होने वाला काफी खास होने वाला है उन लोगों के लिए जिनके पास एक पुराना PC है और उसमें आप वेलरेंट को प्ले करना चाहते है त काफी ओसम चल रहा दूस्तों आपको आगे वीडियो में मिल जाएगा दूसरी पात दूस्तों अभी तेक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई देखो दिल से बुरा लगता है जो तुम सब्सक्राइब नहीं करते हो प्लीज सब्सक्राइब करें आपको दिखा देना चाहता हूं तो सबसे पहले में माई केम्पूर्टर पर चलता हूं कि मैं पता दूँ कि जो मेरे यह लैप्टॉप है अल्मोस्ट नाइन इयर्स ओल्ड है और काफी लो यहां पर आपको डाउनलोड करना है चुक्कि अगर आप इसे डाउनलोड नहीं करते हो तो भाई आपका गेम नहीं चले का लाउनलोड करेगा तो यह कहां से डाउनलोड करना है यह आपको मेरे वेबसाइट में मिल जाएगा आप आराम से जाउनलोड कर सकते हैं तो सबसे पहले हम इसे एक्स्ट्राक कर लिए, आप किसी से भी ऐक्स्ट्राक कर सकते हैं 7zip है तु यहां पर मैं से 7zip से एक्स्ट्राक कर ले रहा हूं objective 24 MB का 밥 है अझे देख सकते हैं यहां पर हमरास पी फह हेав mixtureure अच्ट्राक हो चुक है सब्करते हैं अब आपको जाना है सर्च बार में यहां पर आपको टाइप करना है परसेंटेज आप डाटा परसेंटेज तो सिंप्ली आपको यही टाइप करना है ठीक है यहां इसे आपको ओपन करना है एंड यहाँ पर आपको app data पर click करना है यहाँ पर आपको local में जाना है यहाँ पर आपको search करना है wellrant का folder तो simply हम search कर लेते हैं आपको नीचे ही मिल जाएगा यहाँ पर यह रहा दोस्तो तो यह रहा हमारा wellrant का folder simply आपको इसे open करना है save file मिलेगा save file folder को open करना है आपको यहाँ पर config पर जाना है एड दुस्तों यहाँ पर आपको बहुत सरे folders मिलेंगे तो यह जो देख रहे हो 90261 तो simply आपको इसमें जाना है और यहाँ पर windows को open करना है और simply जो आपने config को copy किया था simply यहां पर आपको replace कर लेना है तो यहां परقة misin कर लेता हूँ तो यहां पर चुरहा means वाला काम होता है दोस्तों वह तो यहां पर complete होता है अभी फिन से चलना है उस fes boost वाले फोल्डर पर वैंक प्रॉक्सी मिलेगा वेल्रेंट प्रॉक्सी आपको इस पे जाना है इसे आपको double tap करना है यहाँ पर आपको yes करना है और फिल से yes करना है और आपका जो proxy file है वो successfully install हो चुका है और दूस्तों यहाँ पर आपको CS cleaner देखने को मिलेगा simply आपको इसे भी install कर लेना है अब आपको क्या करना है यहाँ पर आपको सबसे पहले आना है यहाँ पर आपको कस्टम क्लीनिंग में आना है और इसे आपको run cleaning में गबर क्लिक कर लेना है ठीक है तो यहाँ पर आपको यहाँ पर एक pop-up शो करेगा simply आपको यहाँ से yes कर लेना है और जो भी बैग्राउंड में अप्लिकेशन अगर आपका रन कर रहा होगा वो आटोमेटिकली ही क्लोज हो जाएगा सभी क्लीनिंग हो चुका है कम्प्लीट हो चुका है और यहां से अब इसे क्लोज कर लेना आपको और कुछ भी नहीं करना है तो यह सी क्लीनर का भी हमारा काम कंप्लीट होता है अब आपको लास्ट में टाइमेर रेजुलेशन को ओपन करना ठीक है अब हमें अपने पीसी लाप्टॉप में कुछ सेटिंग करना है तो सबसे पहले दूस्तों यहां पर हमें सर्जबार पर आना है यहां पर हमें टाइप करना है पावर तो यहां पर आप पावर प्लान लिख यसी लिखोगे यहां पर एडिट पावर प्लान का आ जाएक ऑप्शन सिंप्ली आपको इस पर क्लिक करना है तो यहां पर आपको पावर आप्शन मिलेगा उपर में सिंप्ली आपको ऊपर पर पर आप्शन पर क्लिक क करना याप पर कई आध कि इसे आफ पर्फॉब्स में सेट कर लेना है ठीक है एंड आपको नेक्स्ट करना या और आपको भी नाम दे सकते हो तो मैं डिफॉल्ट ऐसी कर ले रहाँ ठीक है तो जहसी देख सकतें हमरा याप पावर प्लान क्रियेट हो चुका है अब इस दोस्तों अभी अभी सिपली का करना है यहां से में क्लोस करना इसे भी अब हमें फिन से सर्च बार में जाना है यहां पर अपने को टाइस करना है एडवांस तो यहां पर आपको टाइप करना है व्यू एडवांस सिस्टम सेटिंग्स पर जाना है पर आपको settings में जाना है दोस्तो advanced में तो यहां पर इसे adjust for best performance में आपको इसमें यहां पर click कर लेना ठीक है और इसे apply पर click कर लेना आपको ओके तो यहां simply okay में click करते हैं और दोस्तों यहां हमारा almost सभी settings complete हो चुका है अपको यहां पर right click करना है अपने desktop पर यहां आपको graphics properties पर जा रहा है और यहां पर दोस्तों आपको power options पर जाना है and by default यहां पर balance mode में रहेगा simply आपको यहां पर performance maximum performance पर click कर लेना है यहां से से आपको apply करके set कर लेना है ठीक है तो यहां बस आपको इतना ही करना है almost सभी काम complete होता है make sure कि अगर आपकी पास game नहीं है तो please आप मेरे website से जाके download कर लें दूसरी बात कि याज़ प्लीज अपने windows को up to date करके रखना ठीक है तो अब हमें क्या करना है जो हमने timer resolution क को नीचे minimize करके रखाता है simply अभी आपको इसे maximum पे कर लेना है जब आप game खेल लो मतलब game को close कर लो तो इसे default पे कर लेना तो इसे minimize पे click करते है अब चलिए हम game को open करके देखते है कि हमारा game कैसा चल रहा है कि आप देख सकते हैं यहां पर जो हमारा game में वह open हो चुका है और यहां पर मेरे को कोई भी lag देखने को नहीं मिल रहा है और एक बात और कि यहां पर आप जब game खेले अपने laptop या PC पे तो यहां पर अपने laptop में charger connect करके खेले मतलब जो charger होता है laptop का उसे connect करके खेले तो इस अपती कम हो जाएगा तो यहां पर मेरे को एकदम lagness देखने को नहीं मिल रहा है दोस्तो जैसी आप देख सकते हैं यहां पर मेरे को थोड़ा की handle करने में थोड़ा दिक्कत हो रहा है चुके यहां पर मैं प्रस mouse and keyboard नहीं है तो इसलिए मैं जो भी laptop का रहता है उसी से खेल बैट से तो वैल गैस बस आज की वीडियो वह सेतना इस था तो इस लो एंड पीसी लैप्तोप में आप बेल रेंट केल सेकते हैं वो वह परेशानी के आई होब दोस्तों कि यह वीडियो आपको वीडियो पसंदए वीडियो को लाइक करो शेर को एन सब्सक्राइब करो और झाल झाल